ठीक है? फॉर ऑल अराउंड डेवलपमेंट में यही होगा कि विद्यालय के सर्वांगीण विकास की जाँच उसके सचित अभिलेख पत्र और अन्य अभिलेखों द्वारा होती है। उनसे ये ज्ञात होता है कि छात्र किस क्षेत्र में प्रगति कर रहा है, ठीक है? और विद्यार्थी की दैनिक प्रगति के रिकॉर्ड भी इसी कार्यों में सहायता करता है और इनके आधार पर ही बच्चों का सर्वांगीण विकास किया जाता है। देखा जाता है बेटा, रिकॉर्ड रखा जाता है कि कौन सा बच्चा कैसा था। डे, जैसे अब क्लास में स्कूल में के बच्चे ऐसे होते हैं, नर्सरी से, नर्सरी टू टेंथ वहीं करते हैं। तो टीचर्स को पता होता है कि ये बच्चा मेरा बहुत पुराना है, ये जब आया था तो कैसा था और अब इस, अब अब इसका जो रिकॉर्ड है वो कैसा है। ये सारी चीज़ें हमें किससे पता चलती हैं? किससे पता चलती हैं? रिकॉर्ड के थ्रू। ओके, नेक्स्ट आएगा for talking cooperation of the parents. अभिभावक अभिभावकों का सहयोग प्राप्त करने के लिए बच्चे विद्यालय में छः से सात घंटे रहते हैं, ठीक है। जो बाकी का टाइम होता है वह अपने पेरेंट्स के साथ होते हैं, ठीक है। और स्टूडेंट बच्चों को भी जो स्कूल में पढ़ाया जाता है और घर में उसको दो रिपीट या होमवर्क दिया जाता है, ठीक है। और घर में पूरा करके लाना होता है और इन सब कार्यों में जो घर का होमवर्क होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? पेरेंट्स की, ठीक है। और इस सहयोग को प्राप्त करने के लिए बच्चों की प्रगति और अभिलेख का बहुत आवश्यक होता है और इसमें जो पेरेंट्स होते हैं बच्चों की कमजोरी का ज्ञान होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, होमवर्क देने का मेन रीज़न क्या होता है? वैसे तो बच्चे वहाँ से छः सात घंटे पढ़ाए हैं, फिर क्या होमवर्क देने का मेन रीज़न ये होता है, एक तो पेरेंट्स को पता चलता है कि मेरा बच्चा कितने लेवल का है, उनको उनकी कमियों के बारे में पता चलता है। दूसरा उनकी आ, ये स्कूल का किया हुआ काम आ, उनका यानी कि रिवीजन वर्क हो जाता है, ठीक है, होमवर्क में। नेक्स्ट आएगा for selecting suitable student for different inter class competition, कि विभिन्न अंतर्विद्यालय प्रतियोगिता के लिए छात्रों का चयन करने में समय समय पर विभिन्न स्कूल्स में जो होते हैं राष्ट्रीय इंटरनेशनल स्तर पर और राज्य स्तर पर संस्कृत खेलकूद करवाए जाते हैं, ठीक है ना। और उनमें से अपने विद्यालय के योग्य छात्रों को भी भेजना होता है। तो इस कार्य में पिछले साल के रिकॉर्ड को काफ़ी सहायता करता है। और इसके लिए क्या होता है, जैसे कि मान लो हर एक क्लास में से ना हर एक बच्चे की अपनी अपनी एबिलिटी होती है, ठीक है। कोई खेल में अच्छा होता है, कोई म्यूज़िक में अच्छा होता है, कोई डांस में अच्छा होता है, कोई आ, किसी और चीज़ में, पेंटिंग में अच्छा है। तो मान लो अगर स्कूल में कॉम्पिटिशन्स की बात आती है तो उन बच्चों का नाम पहले लिया जाता है, ताकि वो इसलिए लिया जाता है ताकि वो स्कूल की तरफ से उनको रिप्रेजेंट करें, ठीक है ना। तो इन सब बच्चों का रिकॉर्ड रखा जाता है ताकि जब भी कोई ऐसे कंपटीशन की बात आए तो वो बच्चे यानी कि हर एक से छांटे जा सकें जल्दी से जल्द, ठीक है।
और इससे क्या होता है विद्यालय में छात्रों का वर्तमान प्रदर्शन योग्यता देखकर ही पिछले वर्ष का छात्र रिकॉर्ड देखकर उसका चयन कर लिया जाता है, जैसे मैंने आपको पहले बोला, ठीक है ना। अब अगर मान लो कि हमारे कॉलेज में आ, ये पेंटिंग कंपटीशन हो रहा है या कोई डांस कंपटीशन हो रहा है, ठीक है, वो इंटरनेशनल लेवल पे जाना है, तो हमें पता होगा कि हमारा बच्चा कौन कितने अच्छे है, अच्छे तरीके से जो चीज़ करता है उसका नाम हम पहले रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आएगा हमारा अब main objective of children achievement record. बालकों के उपलब्ध अभिलेखों का रिकॉर्ड के प्रमुख उद्देश्य क्या होते हैं? Giving a necessary information about student and parents, guidance and teacher of students, कि विद्यार्थियों के जो माता पिता होते हैं, संरक्षक हैं, शिक्षकों को विद्यार्थी के बारे में आवश्यक सूचनाएँ देना, कि हर एक पेरेंट्स को, उनके टीचर्स को अपने विद्यार्थियों के बारे में हर एक चीज़ के, यानी बोलते हैं ना उनकी हिस्ट्री पता होनी चाहिए कि कौन से बच्चा कौन सी फैमिली से ब्लॉक बिलोंग करता है, उसकी कैपेबिलिटी कैसी है, पढ़ने में कैसा, इनकी हर एक चीज़ की नॉलेज टीचर्स को, पेरेंट्स को, शिक्षक को होनी चाहिए। और arranging the various articles to help guide students, कि विद्यार्थियों के निर्देशन में सहायता के लिए विभिन्न आलेखों की व्यवस्था करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट आएगा हमारा maintenance of various type of article required by the head teacher for proper functioning of school, कि इसमें जो विद्यालय के उपयुक्त संचालन के लिए मुख्य अध्यापक को विभिन्न प्रकार के आलेखों की आवश्यक पूर्ति होती है, ठीक है। उनको रिकॉर्ड मिलता है। अब हर एक टीचर से जो हर एक क्लास से, हर एक क्लास टीचर से जो प्रिंसिपल होता है हर एक का रिकॉर्ड लेता है ताकि वो अपनी आवश्यकता की आलेखों को की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके, ठीक है। और विद्यालयों के विकास के लिए विद्यालय योजना निर्माण में सहायता करता है कि assisting in the school planning for school in development, कि आगे देखना चाहता है कि हमारा जो विद्यालय है किस तरह विकास की ओर जा सकता है, क्या योजना बनाई जाए, कैसे प्लानिंग की जाए कि हमारा जो विद्यालय स्कूल है वो यानी कि अचीवमेंट की तरफ जाए, ठीक है। विद्यालय के सभी प्रकार के कार्यक्रम के मूल्यांकन के लिए आलेखों की व्यवस्था करना होती है, ठीक है। Arranging the article for valuation of the all types of school, ठीक है। इसमें ये होता है कि अभिलेखों का रिकॉर्ड अंदर से एक बुक तैयार की जाती है सबसे पहले, ठीक है। लेखों का मतलब तैयार करने का ये रिकॉर्ड कैसे रखा जाता है, पहले तो एक बुक होती है, ठीक है। उस बुक में उन बच्चों का रिकॉर्ड होता है सारा, ठीक है, वो अंदर से अच्छे से होनी चाहिए, जिल्द चढ़ी होनी चाहिए, उसमें जो भी काम किया हो वो सरल और स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है। ऊपर लेखों के लिखे हुए ऊपर जो शब्द हैं वो उसमें किसी प्रकार की कोई त्रुटि नहीं होनी चाहिए, यानी कि हर एक और इनको रखने के लिए एक अलग कमरा हो, ताकि एक अलग स्थान हो, ताकि हम अगर हम बात करें किसी चीज़ की तो उस लेख से हम बच्चे का पता आसानी से लगा लगा सकें, ठीक है। अगर अब हम उसके एडवांटेज की बात करेंगे, स्कूल के लिए कैसे लाभदायक होगा कि प्रत्येक विद्यार्थी को आ, कैसे आ, ये जो रिकॉर्ड होता है स्टूडेंट्स के लिए कैसे एडवांटेज होता है, सॉरी स्कूल के लिए, स्कूल के लिए ऐसे होता है कि प्रत्येक विद्यार्थियों को जल्दी से ढूंढा जा सकता है। या अब अब हम पढ़कर आए हैं, अगर हम अपने स्कूल हम अपना कुछ मान लो करेक्टर सर्टिफिकेट आज से बीस साल बाद लेने जा रहे हैं तो आज भी हमारे स्कूल्स में हमारा रिकॉर्ड होगा, ठीक है। उन्हीं लेखों को निकाला जाएगा कब बच्चे ने पढ़ा था, कब यहाँ से गया था, कब इसने स्कूल लिविंग लिया था, ठीक है। देन उसके बाद महत्वपूर्ण तथ्य प्राप्त किए जा सकते हैं, उनके जो सफलता कैसी थी और उन्होंने स्कूल लिविंग कब लिया, ये सारी चीज़ का रिकॉर्ड रिकॉर्ड रखा जाता है। और अगर हम एडवांटेज ऑफ टीचर की बात, एडवांटेज टीचर के लिए कैसे होगा, लाभदायक कैसे होगा, वर्ष के आरंभ में विद्यार्थियों को जाना जा सकता है आसानी से। मान लो जैसे कि मैंने बात की कि मैं नहीं आई हूँ, तो अगर मैंने आप सब बच्चों के बारे में जाना तो मेरे को तो चार से पाँच महीने लगेंगे, बट मैं अगर रिकॉर्ड में देखूँगी कि कौन सा बच्चा कैसा है शुरू से लेकर एंड तक, तो मुझे महीने भर में भी सब बच्चों के बारे में पूरी नॉलेज हो जाएगी, ठीक है। एक तो बुद्धिपूर्ण मार्गदर्शन के आधार पर बनाया जाता है, मंदबुद्धि बालकों की खोज आसानी से की जा सकती है, ठीक है। और अगर हम एडवांटेज ऑफ पीपल्स की बात करें, विद्यार्थियों के लाभ की बात करें, तो विद्यार्थी अपने वर्गीकरण को न्याय प्राप्त कर सकते हैं, अच्छे से रिकॉर्ड स्थापित करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था बेटा हमारा maintaining from performance record and portfolio of children preparing report card. अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे प्रिपेयरिंग रिपोर्ट कार्ड, ठीक है। क्या होता है रिपोर्ट कार्ड, प्रिपेयरिंग क्यों की जाती है, क्या क्या उस चीज़ रिपोर्ट कार्ड में आता है, ठीक है बेटा। Thank you.